हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Gk Hub में। इस चैनल को बनाने का मुख्य उद्देश्य, जैसे कि आप सब जानते हैं कि कोविड के चलते जो लॉकडाउन लगी उसको लेकर के स्टूडेंट सबका अच्छा से प्रिपरेशन नहीं हो पाया, इसलिए हम लोग जितने भी objective questions होंगे Bihar board इंटर के आर्ट्स ग्रुप के, वो सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट और उसमें भी टॉपिक बाय टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे। इसी क्रम और साथ ही साथ इस चैनल पे मैट्रिक के साइंस और एसएसटी दोनों का भी objective questions पूरी तरह से चैप्टर बाय चैप्टर चैप्टर इस पर अपलोड किया जाएगा और हर दिन कम से कम एक या दो वीडियो, वीडियो जो है ज़रूर आपको देखने को इस चैनल पे मिल जाएगा। तो इसी क्रम में हम लोग आज स्टार्ट करते हैं टेंथ, ट्वेल्थ का हिस्ट्री चैप्टर नंबर वन से मैक्सिमम क्वेश्चंस जितने भी बन सकते हैं वो मैंने इस वीडियो में कवर करने का प्रयास किया है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने किया? इसका आंसर आपको नीचे दिया गया है, दयाराम सहनी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू, दयाराम सहनी ने हड़प्पा की खोज कब किया? इसका आंसर होगा 1921। क्वेश्चन नंबर तीन है, सिंधु घाटी या हड़प्पा की सर्वमान तिथि क्या है? सिंधु घाटी या हड़प्पा की जो सभ्यता थी उसका सर्वमान तिथि क्या है? तो इसका आंसर दिया गया है 2350 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व। फ्रेंड्स ये ईस्वी नहीं ईसा पूर्व है क्वेश्चन नंबर तीन में। क्वेश्चन नंबर चार हम लोग देखते हैं, हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है या बसा है या है, बात सेम ही है। इसका आंसर होगा रावी नदी के किनारे किनारे। क्वेश्चन नंबर पाँच है, मोहनजोदड़ो की खोज किसने किया? आंसर होगा राखालदास बनर्जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मोहनजोदड़ो किस नदी के तट पर बसा हुआ था? आंसर होगा सिंधु नदी। मोहनजोदड़ो जो था फ्रेंड्स वो सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ था। क्वेश्चन नंबर सातवां है, मोहनजोदड़ो की खोज कब हुई? तो मोहनजोदड़ो की खोज 1922 ईस्वी में राखालदास बनर्जी ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ, मोहनजोदड़ो को अन्य किस नाम से जाना जाता था? तो इसका आंसर होगा मृतकों का टीला। मोहनजोदड़ो को मृतकों का टीला के नाम से भी जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर नौ है, चन्होदड़ो की खोज किसने और कब किया? इसका आंसर होगा गोपाल मजुमदार ने 1931 में चन्होदड़ो की खोज किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चन्होदड़ो किस नदी के किनारे है या अवस्थित है? इसका आंसर होगा सिंधु नदी। फ्रेंड इसके पहले भी आया था एक, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे है, तो वो भी सिंधु नदी के किनारे, और चन्होदड़ो भी सिंधु नदी के किनारे बसा हुआ है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, कालीबंगा की खोज किसने किया? कालीबंगा का खोज बीके थापड़ और बीबी लाल अर्थात ब्रिजवाली, ब्रिजवासी लाल ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं बारह नंबर, कालीबंगा की खोज कब हुई? तो कालीबंगा का जो खोज हुई फ्रेंड्स वह उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, कालीबंगा किस नदी के किनारे है? तो इसका आंसर घग्गर या उसी नदी का अब जो नया नाम है वो सरस्वती नाम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं चौदह नंबर, कोटदीजी की खोज किस की, सॉरी कोटदीजी किस नदी के, सॉरी फ्रेंड्स कोटदीजी किस की खोज, यहाँ पे मिस्टेक हुआ है इसलिए पढ़ने में लटपटा जा रहा था। कोटदीजी की खोज किसने और कब किया? तो इसका आंसर हो जाएगा कोटदीजी की खोज फजल अहमद ने उन्नीस सौ तिरपन में किया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह हम लोग देखते हैं, कोटदीजी किस नदी के तट पर स्थित है? तो कोटदीजी जो है सिंधु नदी के किनारे स्थित है। फ्रेंड्स इसके पहले भी दो हड़प्पाई स्थल जो था वो सिंधु नदी के किनारे ही स्थित था। वो था पहला जो था मोहनजोदड़ो, दूसरा चन्हुदड़ो और तीसरा कोटदीजी। तीन ऐसे हड़प्पाई स्थल है जो कि सिंधु नदी के किनारे अवस्थित थे। अगला क्वेश्चन नंबर हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह, रंगपुर की खोज किसने और कब किया था? तो इसका आंसर होगा रामनाथ राव। रंग, सॉरी फ्रेंड यहाँ पे मिस्टेक हुआ है, रंगनाथ राव होगा, उन्नीस सौ तिरपन से चौवन के बीच में किया था रंगपुर की खोज। तो आप लोग फिर से इसको रिपीट कर देते हैं, रंगपुर की खोज जो है रंगनाथ राव ने राव ने उन्नीस सौ तिरपन तिरपन से चौवन में किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं सत्रह नंबर, रंगपुर किस नदी के किनारे है? तो रंगपुर जो था वो मादर नदी के किनारे स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, रोपड़ की खोज किसने और कब किया? तो रोपड़ की जो खोज होगा यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ तिरपन से छप्पन के बीच में में रोपड़ का खोज किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, रोपड़ किस नदी पर स्थित है या किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सतलज। सतलज, यहाँ पे जो सतलज हुआ है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सतलज हुआ है फ्रेंड्स, इसको सुधार लीजिएगा लोग आप लोग, यहाँ पे ये जो आकार जो होगा वो नहीं होगा। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, आलमगीरपुर की खोज किसने और कब किया? तो इसका आंसर जो दिया होगा वह यज्ञदत्त शर्मा ने उन्नीस सौ अंठावन में आलमगीरपुर की खोज किया था। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन, वनावली की खोज किसने और कब किया? तो इसका आंसर होगा आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ चौहत्तर में वनावली की खोज किया था। अगला क्वेश्चन है, वनावली किस नदी के किनारे है? तो इसका आंसर हो जाएगा रंगोई। वनावली जो है फ्रेंड्स वह रंगोई नदी के किनारे स्थित था।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, तेईस नंबर क्वेश्चन, धौलावीरा की खोज किसने और कब किया? धौलावीरा का खोज जो है वो आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ पचासी से नब्बे के बीच में किया था धौलावीरा का खोज। फ्रेंड्स आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस, हड़प्पा वर्तमान में कहाँ है? मतलब हड़प्पा जो है वह वर्तमान में किस जगह पड़ता है? तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हड़प्पा जो है वर्तमान में पाकिस्तान में पड़ता है। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, मोहनजोदड़ो वर्तमान में कहाँ पड़ता है? जो मोहनजोदड़ो जो है वो वर्तमान में कहाँ पड़ता है? तो मोहनजोदड़ो जो है लारकाना जिला जो कि पाकिस्तान में पड़ता है वहाँ पड़ता है ये वर्तमान में मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के लारकाना जिला में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, सॉरी क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कालीबंगा वर्तमान में कहाँ पड़ता है? तो कालीबंगा जो पड़ता है हनुमानगढ़ जिले में पड़ता है, जो कि राजस्थान में है हनुमानगढ़ जिला। बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये, कालीबंगा वर्तमान में कहाँ पड़ता है या, या किस जिले में पड़ता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो हनुमानगढ़ जो कि राजस्थान में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, कोटदीजी वर्तमान में कहाँ है? तो कोटदीजी जो वर्तमान में खैरपुर पाक मतलब पाकिस्तान में ये भी पड़ता है। इसके पहले भी हम लोग देखे थे कि सिंध, सिंध प्रांत में एक और था ना ये हड़प्पा सभ्यता का नगर मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा वो भी जो है पाकिस्तान में ही पड़ते हैं, और कोटदीजी भी है ये भी पाकिस्तान में ही पड़ता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, रंगपुर वर्तमान में कहाँ पड़ता है? इसका आंसर होगा काठियावाड़ गुजरात। रंगपुर जो है गुजरात के काठियावाड़ जगह पर पड़ता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, रोपड़ कहाँ है? तो रोपड़ जो है वो पंजाब में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर तीस, धौलावीरा वर्तमान में कहाँ है? धौलावीरा जो है वर्तमान में कहाँ है? तो इसका आंसर हो जाएगा कच्छ गुजरात। कच्छ एक जिला है गुजरात का, वहाँ पे पड़ता है धौलावीरा। क्वेश्चन नंबर इकतीस, वनावली किस राज्य में है? इस तरह के भी फ्रेंड्स क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि वनावली किस राज्य में है या वनावली किस जगह पर पड़ता है, तो यह जो है हरियाणा में पड़ता है। जैसे ये ऊपर क्वेश्चन जो दिए गए हैं धौलावीरा वर्तमान में कहाँ है, इस तरह से भी पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि धौलावीरा वर्तमान में भारत के किस राज्य में पड़ता है, तो वो भी आंसर गुजरात ही होगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में हम लोग देखते हैं, लोथल की खोज किसने और कब किया था? तो लोथल जो है रंगनाथ राव ने उन्नीस सौ सत्तावन से अंठावन के बीच में किया था लोथल का खोज।
चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तैंतीस की ओर हम लोग चलते हैं। लोथल, यहाँ पे लॉ जो है मिस्टेक हुआ है, लोथल होगा। लोथल किस नदी के किनारे है? तो लोथल जो है भोगवा नदी के किनारे है और ये जो कहाँ पे पड़ता है तो गुजरात में पड़ता है। लोथल याद रखिएगा फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। लोथल जो है भोगवा नदी के किनारे है और ये गुजरात में पड़ता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो किस हड़प्पा स्थल को कहते हैं? लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो किस हड़प्पा कालीन नगर को कहा जाता है या स्थल को कहा जाता है? तो इसका भी आंसर हो जाएगा लोथल। लोथल को लघु हड़प्पा या लघु मोहनजोदड़ो के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है फ्रेंड, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक किसे कहा जाता है या पिता? भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के जनक या पिता किसे कहा जाता है? तो इसका हो जाएगा correct answer Alexander Cunningham. So friends, आज का ये वीडियो लंबा हो जाएगा, इसलिए आज हम लोग पैंतीस वीडियो को, पैंतीस क्वेश्चंस को इसमें शामिल किए हैं और दूसरा वीडियो जो कि शाम तक अपलोड हो जाएगा उसमें आपको सिंधु घाटी सभ्यता से जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं मैक्सिमम वो सबको कवर किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपसे ये हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और ख़ासकर आप शेयर ज़रूर करें, क्योंकि जितने भी स्टूडेंट जो कि आर्ट्स में हैं, आर्ट्स ग्रुप की तैयारी करते रहे हैं, इस बार एग्जाम्स देने वाले हैं, वो सब के सब के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो। फ्रेंड्स, मैं आपको आशा दिलाता हूँ कि अगर आप मेरे सारे वीडियो अगर देखते रहें तो आपको कंफर्म पचास में उनचास या पचास तो आना ही आना है, पचास पचास भी आ सकता है यदि आप अच्छे से मेहनत करेंगे तो। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे का वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.